तो देखिए इस वीडियो के अंदर कुछ भहंकर questions आएंगे and you will love it लेकिन ये समझ महुसी को आएंगे जिसने मेरी सारी previous videos देखी हुई है तो कोई शक्तिमान बनने की कोशिश ना करे अगर videos पुराणी नहीं देखी तो इसे देखने का benefit नहीं है चलिए तो देखिए एक numerical है इसमें दिया हुआ है sk is equal to this कोई relation दिया हुआ है all right then proof this is equal to that okay बड़ी साफधानी और बड़ी knowledge वाली बात है इसके अंदर पहले काम करते हैं guys देखो sk हमें दिया हुआ है a raise to par k plus b raise to par k plus c raise to par k और हमें चाहिए s 0 तो यहां डालो k की जगा 0 तो यह आएगा a raise to par 0 b raise to par 0 मैं एक निकाल के आपको दिखा देता हूँ a raise to par 0 b raise to par 0 c raise to par 0 किसी भी number की power 0 हो तो उसकी value 1 हो जाती है 1 1 तो answer कितना आए 3 यानि इस particular जगा पर कितना आएगा 3 आएगा ठीक है तो मैं numerical को थोड़ा सा convert कर देता हूँ change कर देता हूँ तो यहां तो 3 आएगा 1 डालूंगा मैं k k की जगा तो I think a plus b plus c आएगा ठीक है जी 3 डालो a q plus b q plus c q all right सब कुछ इसके अंदर पुट हो रहा है इसके अंदर 1 डालो इसके अंदर अगें यह 2 डालो तो you will get a square plus b square plus c square 3 डालो guys a q plus b q plus c q ठीक है 4 डालो a4 plus b4 plus c4 ठीक है इसी को हां जी guys ठीक है अब देखो अब आएगी समझदारी वाली बात अगर मैं इस पूरे result को analyze करूँ और video number 2 की याद करूँ determinant part 2 की ठीक है तो इसको अगर कोई बच्चा ऐसे करके लिख दे 1 1 1 a b c a square b square c square और इधर power 2 लगा दे तो कोई दिक्कत है तो सोचो मैंने पहली कहा था knowledge की ज़रूत है देखो इसका result यही तो आता था इसको 00 बनाते थ इसको फिर expand करते थे तो result आपको यही आता था अगर आपको याद हो ठीक है तो यह बात आपको याद होने चाहिए अगर याद नहीं होगा फर्स जाएगा अब मैं काम करता हूं right hand side ले लेता हूं वह वाली side और इसको ऐसे लिखता हूं 1 1 1 a b c a square b square c square into 1 1 1 a b c a square b square c square बात इसको लिखते थे दो बार a square को a into a ठीक है अच्छा है अब हर बच्चे को यह बात याद होनी चाहिए अगर याद नहीं है तो a का determinant या a transpose का determinant एक ही बात होती है इसके उपर हमने numericals भी किये थे मैंने properties में भी आपको याद करवाया था यह बात ठीक है a का determinant और a transpose का determinant a की बा ठीक है अब बात आएगी हमें कैसे पता चलेगा अब तुम्हें नहीं पता जबी तो मैं बता रहा हूं तुम्हें पता होता हो तो फिर बताता ही क्यों चलो देखो मैं चाल क्या खिलने वाला हूं मैं इस वाले determinant का transpose करने वाला हूं 111 रोज को कॉलम a b c और a square b square c square ऐसा किय अब एक बच्चा लड़ता है मिरसे बोलता है sir how ऐसे कैसे अरे यह वाली properties देखो लड़ो मत a का determinant और a transpose का determinant बात एक है क्योंकि यह matrix थोड़ी रही है तो यह number है इसको solve करके तो एक number ही आएगा तो number तो same ही आएगा ठीक है अच्छा जी अब देखो अब क्या होने वाला है अब multiply multiply आपको आता है row wise जाना है और column wise आ जाना है ठीक है वैसे determinant की multiply row की row में भी हो जाती है column की column में भी हो जाती है और row की column में और column की row में लेकिन यह अभी 12th का मसला नहीं है यह competition के बात का है ठीक है इतने फीस में आपको इतना ही मिलेगा चलो ध्यान से देखो just मजा कर करो मैं इसकी multiply इसमें करो तो 1 की 1 में 1, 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 तो I got 3, oh answer आने वाला है वही कुछ कुछ आगे अब इसी row की multiply इसमें होने वाली है चलो 1 की A में, okay A, इस 1 की B में B, प्लस इसकी इसमें C, सारे प्लस हो जाते हैं वही, क्या बात है जलग दिख रही अब इसकी multiply इसमें, 1 की इसमें A स्कूर, 1 की इसमें B स्कूर, 1 की इसमें C स्कूर, very nice, ठीक है, तो I think अब आप सारा कुछ कर सकते हैं अपने आप, and this question is CYS, complete yourself, अरे इसकी multiply इसमें, इसकी इसमें, इसकी इसमें, इसकी इसमें, इसकी इसमें, इसकी इसमें, इसकी इसमें, ठीक है, तो बड़ी साफधानी वाली बात थी, यह question आपको ढूंडने से भी नहीं मिलेगा, NCRT और ID के अंदा, ठीक है, कहीं और से आया है यह question, चलो अगला देखते हैं, हां जी, तो अब एक और भेंकर, इस वीडियो का नाम ही है, भेंकर वीडियो, ओके, A plus B plus C is equal to 0, ओके Show that the value of X is equal to something, अच्छा, खतरनाक लग रहे है भी, और एक determinant is equal to 0 दिया हुआ है, ठीक है, no problem, we can solve, तो पहले right side is equal to 0 है, दोनों साथ साथ चलते रहेंगे, A minus X, C, B, C, B minus X, A, B, A, C minus X, मैंने कहाता न, concept same है, question कितने भी बन सकते हैं, तो कोई नया concept थोड़ी आ रहा है, सब कु यह देखो, चरह सोचो भी कुछ भी करके, या तो पुरा same बनाओ, या 00 बनाओ, या common लो, कुछ भी करो, बट करो, तो यहां रास्ता एकदम open है, कि इसके अंदर अगर मैं इसको, इसको add कर दू, तो same बन जाएगा, तो वो common आ जाएगा, right, इसके दोना, इसमें दोनों रा a plus b plus c minus x, a plus b plus c minus x, बाकी सब कुछ same रहेगा, गाइस, ठीक है, तो बेटा, वीडियो को pause करके, note भी किया करो, साथ साथ, तभी समझ आएगा, इसे common ले लो, तो a plus b plus c common, यहां बचा one one one, imagine किया करो, कि मैं आपके सामने ही, ये face to face करके पढ़ा रहा हूँ, तो जदा समझ मे आएगा, देखो जी, ये तो आपको zero दिया हुआ, शायद a plus b plus c, देखो a plus b plus c zero, तो ये तो zero ही हो गया, ये minus का x तो जिंदा है, कोई दिक्कत नहीं, और आपको मालू में इनको zero zero बनाना होता है, one one आते ही, आप share बन जाते हो, तो r2 get, r2 minus r1 लगाऊंगा, और r3 get, r3 minus r1 ठीक है, जो basic procedure है, वो तो लगे गई, one c b, answer आए ना आए, वो तो बाद की बात है, जितना आता है, उतना तो try करना चाहिए है, one में से one गया, zero, b minus x में से ये minus हुआ, तो ये कुछ ऐसा आएगा, b minus x और minus का c और हो जाएगा, ठीक है, a में से b गया, a minus b, all right, one में से one गया, zero, a में से c गया, a minus c, और c minus x में से b गया, c minus y, ठीक है, ये minus का x ही आपका बचा हुआ है, और ये देखो, अब expand हो जाएगा, और तो कोई रास्ता है नी, तो expanding along r1, इसको बाद में लिखूँगा, यहां लिखता हूँ मैं, expanding along r1, तो ये गया, और ये गया, इसकी multiply इसमें, और इसकी multiply इसमें, ठीक है, चलो, मैं लिख देता हूँ directly, जब तक आप सोचो, हाँ जी गाईस, ठीक है, तो मैंने यहां से rub करके, calculation मनी मन में करके direct लिख दिया, ठीक है, तो I hope आपको आगया होगा, आप कर लेना, ये minus x तो था ही, जिन्दा, कोई दिक्कत ही, ये वाला minus अंदर भेज़ दो, तो ये x बाहर ही रहने दो, और जब ये minus अंदर जाएगा, तो sign सब के change है, देखो, minus हो जाएगा, ये plus हो जाएगा, ये plus हो जाएगा, ठीक है, ये plus हो जाएगा, ये minus, ये भी minus, और ये भी minus, is equal to कितना 0, यहां तक तो कोई issue वाली बात नहीं है, अब ये अपने आप में एक bracket है, और ये पूरा अपने आप में एक bracket है, is equal to 0, तो एक तो इसे ले लो 0, है ना, या तो ऐसा होगा, या फिर एक इसे ले लो, minus x square plus a square plus b square plus c square minus ab minus bc minus ac is equal to 0, इस वाले portion को यहीं रहने दो, x को वहां ले जाते हैं, तो कुछ ऐसे हो जाएगा, a square plus b square plus c square minus ab minus bc minus ac is equal to x square, यहां तक तो भाई कोई issue नहीं है, ठीक है, अब देखो जहलक देखो, answer चाहिए, a square, b square, c square, कुछ-कुछ तो दिख रहा है, a square, b square, c square, ये कुछ फाल्तु चीज़े आ रही है, तो बस यहीं है, यहीं question फस रहा है, अगर यहां से हट जाए, तो हमारी ब मैं लिख देता हूँ, x square, ये तो है, a square, b square, c square, अब जड़ा समझ ना, मैंने इसमें से क्या किया, minus common लिया, ठीक है, अंदर बचा a, b, b, c, plus का, ठीक है, समझने वाली बात है भाई, थोड़ा साफधान रहा न, ac, कोई दिक्कत नहीं, बात देखो, अभी वी होई है, मैंन आने की कोशिश हो रही है, आगे देखते है, a square, plus b square, plus c square, अब धमागा होने वाला है भाई साफधान रहा न, अगर मैं इसे लिख दू, a, plus b, plus c, का whole square, minus, सुनते रहा न, a square, b square, c square, बताओ कितने बच्चों को पकड़ में आई, देखो, मैंने इस पूरी बात को ऐसे अरे, a, plus b, plus c, का whole square, जरा खोलो, a square, plus b square, plus c square, जो कि ये कट जाएंगे, इनसे, फिर, 2ab, ये रहा, 2b, c, ये रहा, 2ca, ये रहा, है न, तो इसका भी result, वही आएगा, तो ये सोचने वाली बात थी, अब क्योंकि आपको मालूम है, कि a, plus b, plus c, is equal to कितना है, 0, अरे, ये रह भाई, दे रखा है, question के अंदर, तो बस, बल्ले बल्ले होने वाली है, a square, plus b square, plus c square, minus 1 upon 2, this is 0, और बचा क्या, minus का a square, minus b square, minus c square, minus, अंदर से minus को मनाएगा, तो प्लस हो जाएगा, तो ये कुछ ऐसा हो जाएगा, guys, a square, plus b square, plus c square, plus half, और a square, plus b square, plus c square, इसके पान में, LCM अग आलोगे, तो ये कुछ ऐसा हो जाएगा, two times, ये two जाएगा, LCM two, one's are two, और ये one bracket, तो three हो जाएगे, three by two, a square, plus b square, plus c square, ठीक है, तो देखा, under root उपर जाएगा, तो उपर आजाएगा, under root, हमें तो कोई problem नहीं, under root से, लो जी, आपका result आगया, plus minus में root होता है, तो this is your result, ठी के भी, ऐसे question करने से confidence बढ़ जाता है, और interest बन जाता है, ठीक है, चलो जी, एक और देखते है, अंजी, एक और भेंकर, बोकाल question, ठीक है, देखिए, पांच-पांच bracket लेके आना है, वो भाई साब, यहां तीन नहीं आते है, यह तो पांच मांग रहा है, कोई देखती मत र जाना, पुछ सोचना भी है, तो यार, यह अगर हट जाए यहां से, तो question फोड़ा easy हो जाए, यानि पहला step मुझे दिख रहा है, c2 get, c2 minus c1, भाई, इस पूरे c2 मैसे, अगर यह minus हो जाए, तो a से a cut, है न, effect देखते है, इसका, a square, b square, c square, ऐसी रहेगा, c2 मैसे, c1 minus होग आपको यह सब बाते समझ में आने चाहिए, क्योंकि यह end level है, बाकी तो यह सब ऐसी रहेगा, ठीक है जी, कोई दिखकत नहीं, यह बड़ा अजीब सा लग रहा है, गंदा सा लग रहा है, यह minus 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 तो बहार लेलो, common, गंदा मत रखो, चलो जी, कोई दिखकत नहीं से open कर दे है, यह b square plus c square minus 2bc, this is c square plus a square minus 2ca, this is a square plus b square minus 2ab, all right, bc, ca, ab, यहां तक तो कोई दिखकत नहीं है, थोड़ा और सोचो, सवाल को छोटा बनाओ, जितना छोटा बना सकते हो, देखो, यह minus 2bc हमें disturb कर रहा है, चलो भी, disturb करने वाले बन्दे को पास मत रहने दो, तो minus 2bc, यह bc है, इसमें 2 से multiply हो जाए, तो यह 2bc हो जाएगा, और इसके अंदर add हो जाए, यह c1 get c1 plus 2c3, यह मन मन में होता है यह काम, तो इसका action और reaction नहीं होता, आगे जो होती है, उसका होता है, ठीक है, तो यह ऐसी रहेगा, effect देखते है, a square, b square, c square, यह गलत लगा दिया मैंने, c2 जाएगा, guys, c2, चलो जी 2 से multiply 2bc, add करो, तो जिन्दा बचा, b square, c square, यहां जिन्दा बचा, c square, a square, ठीक है, list up करने वाले को आपने खतम कर दिया, देखा, very good, चलो जी, यहां तक, अब कुछ रास्ता सा नजर आ रहा है, कि यहां तो मैं इसको इसमें जोड लू, तो a square, b square c square, a square, c square, यहां जोड लू, अब यहां समझदारी, अगर किसी बच्चे ने इसको इसमें जोडा, तो a square, b square, c square तो बन जाएगा, common भी आ जाएगा, लेकिन यह तो बड़ा का बड़ा रह जाएगा, तो हम चाते हैं कि यह इसमें जोड ले, ताकि छोटा हो जाए, हैंना, यह, c2 get, c2 plus, c1, effect देखते हैं इसका, मानस तो बहार चली रहा है, तो सावधानी भी है न, देखो, हर बंदे का काम करने का तरीका अलग होता है, काम सबसे होते हैं, लेकिन smartly कौन काम करता है, वही बंदा तो आगे जागे जीत जाता है, है न, एक class में पढ़ते तो सभी ह लेकिन कोई first आता है, कोई second आता है, तो बच्चे के उपर बात है न, उसका interest यह आ गया, इसके बाद तो common आ गया, चलो जी common भी आ जाओ, a square, b square, c square, all right, a square, b square, c square, one, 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 b, c, c, a, a, b, ठीक है, अब तो आप share हो, अब तो कोई रोक नहीं सकता, one, one बन गया, है न, या तो को interchange कहिया, c, one से, और यह minus भी यहां से हट जाएगा, क्योंकि आपको मालूम है न, जब एक बार interchange होता है, तो बाहर minus आ जाता है, तो यह plus हो गया, इसलिए मैंने किया था, ता कि यह minus बार बार लेके न, फिर ना पड़े, साथ साथ, तो one, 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 this is a square, b square, c square, b, c, c, a, a, b, अब तो आप share बन गए, 0, 0 तो बनाई सकते हो यार, r2 get, r2 minus r1 हा, हसी आरे होगी आपको, r3 get, r3 minus r1, this is a square plus b square plus c square, हम जी वो लो, हम जी, पहले से लिख लो, one, a square, b, c, ठीक है, अब देखो हारा हम से, one में से one गया, zero, b में से a गया, this is b square minus a square, c, a minus b, c, c, a minus b, c, तो c ले लो common, और यह आया, अंदर a minus b, one minus one, zero, c square minus a square, all right, no problem, a, b minus b, c, b common ले लो, यह आया, a minus c, देखे हो, यह b minus a है, और यह a minus b है, उल्टा है, तो minus common ले लेंगे, तो यह minus का c हो जाएगा, और यह b minus a हो जाएगा, ऐसा बन जाएगा, यह ठीक है, चलो, आगे देखते हैं इसको हां जी, तो a square, b square, c square आ चुका है, मैंने यहां से b minus a common लिया, मैंने यहां से c minus a common लिया, और अंदर बचा one, a square, b, c, okay, यहां zero, यहां बचा b plus a, ठीक है, अब जिसको यह बात समझनी आई, उसका तो वीडियो देखना व्यर्त है, यहां बचा minus का c, क्योंकि b minus a common लिया है, और यहां a minus b है, तो b minus a बनाने के लिए minus छुटना पड़ेगा, यहां zero, यहां c plus a, और यहां बचा minus का b, ठीक है, गाईस, देखो हमें 5 bracket लाने ते अभी 3 आये हैं, तो एक और bracket का arrangement करो, उसके बाद expand करेंगे, ठीक है, वरना फस जाएंगे हम, तो देखो यहां पर दिख है, मुझे r2 get r2 minus r3, अरे b plus a में से जब यह minus होगा, तो a से यह cut जाएगा, और b minus c की form बन जाएगी, ठीक है, तो question के अंदर ही है, सब कुछ, और जिसको properties आती है न, समझ लो, वो महावली है mathematics का, हाँ, उससे बड़ा कोई इंसान नहीं है, इस दुनिया के अंदर, तो या minus c में से यह minus हुआ, तो यह plus हो जाएगा, तो minus c plus b बचेगा, ठीक है, b minus c ही है, यह भी, यह 0, यह c plus है, और यह minus b, फिर common आ गया b minus c, यह b minus c है बच्चो, फिर common ले लो, जितना common लोगे, उतना easy बन जाएगा, तो बनाओ, बस अब जितने वाले हैं, ठीक है, तो 0, 1, minus का 1 कुछ नहीं बचा, इदर 1 बचा, common ले लिया, भाई, c plus a minus कर लिया, बस अब expand कर दो इसे along c1, लो जी भाई साब answer आगी, तो देखा, भैंकर, इस वीडियो का नाम है, भैंकर वीडियो, ठीक है, तो यह गया, और यह गया, इसकी इसमें minus b, और इसकी इसमें होगी, तो minus के c c minus 8, ठीक है, अब ठीक करते है, हमें चीए था a minus b, यह बत्तमी जी कर रहा है, तो minus करके इसे सुदार दो, फिर चीए b minus c, यह perfect है, फिर c minus 8, यह भी perfect है, फिर a plus b plus c, यह बत्तमी जी कर रहा है, minus यहां से भी common लो, plus हो गया, a plus b plus c, all right, and here a square plus b square plus c square, this is your result, okay, do more practice, more practice, more practice you do, less mistake you do, okay, this is my funda, अंजी एक और भेहन कर, यह इतना भेहन करनी है, यह तो easy है, दिख रहा है इसमें, जैको a common ले लो, b common ले लो, c common ले लो, तो बहार a, b, c आ गया, लिखना पड़ेगा, taking common a from c1 इस तरह से लिखना पड़ेगा, exam में, तो मैंने a common ले लिया, यहां minus बच गया minus को अंदर भेज़ दो, तो कुछ ऐसा हो जाएगा, a square, minus b square, minus c square, यह हो जाएगा 2a square, यह हो जाएगा 2a square, यहां से b common लिया, तो हो जाएगा, यहां पर 2b square, minus बचा, minus बचा, minus अंदर भेज़ दो, ठीक है, तो b square, minus c square, minus a square, यह 2b square, यहां c common लिया, तो हो जाएगा 2c square, 2c म्इन सब और तो मैनस बचा अंदर वेज़ो cV-a-2- now then बहुत इजी देए को रस्ता खुल रहा है इसके अंदर देखो अगर हम इन इन सब को इसमें जोड़तें तो म्आनस 2 barn रहे हैं तो मैनस बसक्वार के अंदर 2 of स्क्राइब होगा तो प्लस सी स्क्राइब इसमें कॉलम वाइज ही जोड़ना पड़ेगा और रोवाइज बात नहीं बनेगी तो कहीं कहीं दौनों बाते बनती है कहीं कहीं कोई एक ठीक है तो देख लो प्रीवियस कॉंसेट कितने काम आ रहे हैं तो इंपॉर्टेंट कुछ नहा थोड़ी है सब कुछ वह ही है तो मैंने कहाता ना कॉंसेट लिमिटेड है कोईशन अनलिमिटेड तो इसको एड़ करेंगे तो आपको बच्चों कॉमन आपको दिख रहा है कॉमन देखती आधी ताकर बढ़ जाती है आपकी भगवान महावली बन जाते हो आप बाली आधी ताकत ले लेता था दुश्मन से बाकी सब ऐसी रहे गाई है बस वन वन दिख गया हमें अब तो मज़े आ गए अब तो कोशन होई जाएगा ना भी हो कुछ भी करके एंस्प्रूट है ऐसा नहीं करना है पूरा करना है इसके इसमें से जब यह मानस होगा इसका एफेक्ट दिखा दिया है वन में से बन गया जीरो और इसमें से जब यह मानस होगा तो मानस का टू बी स्क्वेर ठीक है और यह बी स्क्वेर है तो मानस का बी स्क्वेर बागी यह मानस सी स्क्वेर मानस से स्क्वेर ही मानस कॉमन लेकर तमीज से लिख दिया, तरीके से, इसमें से ये मानस हुआ 0, इसमें से ये गया 0, इसमें से ये मानस होगा, मानस का 2C square, प्लस का C square है, मानस होगा, सारे मानस, मानस कॉमन लेके ऐसा आगया, ठीक है, अब तो देखो, दिल्ली दूर नहीं है एक्स्पेंट कर दो से यह गया और यह गया इसकी इसमें होगी तो मैनस मैनस प्लस और मल्टिप्लाइ करने की जरुवत नहीं है यह होल स्कॉर हो जाएगा इसकी इसमें होगी पर रहा है C, यह A, यह B, तो यह C यहां से हट जाए, तो C से मल्टिप्लाइ अगर होगा तो C से C कट जाएगा यानि यह R1, C R1 होगा, R2, A R2 होगा और R3, गैट B R3 होगा, action का reaction बाट divide भी होगा multiply होता है तो divide होता है ठीक है तो यहां बचा a square plus b square यहां c square c square यहां बचा a square b square c square a square एक ही multiply होई नहीं इसमें यहां हो गया b square b square c square plus a square ठीक है जी भाई अभी भी कोई रास्ता नहीं दिख रहा answer तो यह लाना है यहां तो कुछ अजीबी दिख रहा है कोई दिखकत नहीं कोशिश करते रहो कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती है तो देखो भाई इसमें अगर मैं इन सबको जोड़नू नहीं सेम बन रहा है इनको जो तो कोशिश करते रहो hit and trial r1 get r1 plus r2 plus r3 तो valid operation लगाया हमने twice this is a square plus b square all right twice b square plus c square twice c square plus a square हाँ चलो जी बड़ी खुशी सी हो रही है अंदर से कि चेप्टर खतम होने वाला है तो बड़ा भेंकर चेप्टर था यह बड़ा बच्चों को बहुत इसी लगता है matrix और determinant सोचते है कि teacher ने start किया है असान असान नहीं है यह देखो मैंने कितने level chapter का बढ़ा दिया आपके लिए तो detailing में जाओगे तो time लगता है ठीक है और अगर non detailing में जाओगे फिर तो सब होई जाएगा फिर क्या दिक्कत है तो मेहनत करोगे तो सफलता जरूर मिलेगी जो आपने सोचा हुआ है वो आप बनोगे ठीक है यहां तक आ गया भाई अब जड़ा कुछ और सोचो इसके अंदर देखो इसमें और तो कुछ नहीं दिख रहा है लेकिन एक काम हो सकता है अगर मालो मैं इस मेंसे इन दौनों को लेस कर दू तो 0 बन जाएगा तो कुछ तो बनेगा कुछ तो बनाओ 0-0 तो R1 गैट R1 माइनस करो इसमें से R2 और माइनस करो इसमें से R3 बाई जितने 0-0 बन यह दोनों तो कट बचा किया माइनस का B2 C2 A2 में से इन दोनों को लेस करो C2 A2 माइनस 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 यह कट बचा किया माइनस का A2 चलो जी रास्ता कुछ दिख तो रहा है ठीक है तो अच्छे बच्चे हो आप इस तरह से पढ़ते रहो you will get success in your life surely यहां तक आ गया चलो औ और जड़ा सोचो कुछ और काम हो जाए जड़ा सोचो अगर मैं इसको इसके अंदर जोड़ दू तो देखो B से भी खतम है ना बचेगा C2 और इसको इसके अंदर जोड़ दू तो क्या बचेगा 0 यानि और बनाओ 0 0 R2 में एड़ करो R1 और R3 गैट R3 में भी एड़ करो R1 ठीक है तो एक operation repeatedly कई बार use हो सकता है basic मैं आपको नहीं बता रहा क्योकि में basic बता चुका हूंगी तो advanced level आगया आपका इसके अंदर इसको एड़ करोगे 0 problem. इसके अंदर इसको add करोगे C squared. इसके अंदर इसको add करोगे 0. इसके अंदर add करोगे B squared ये 0. और इसके अंदर add करोगे तो C squared. बस अब क्या expand कर दो कुछ बचा ही नहीं. expanding along किसा जिसरी की along कर दो R pepper नहीं कर देते हैं. तो A, B, C करो जी expand, पहले लेंगे 0, सब कुछ 0, अब लेंगे minus, याद करो यहाँ plus होता है, यह minus होता है, यह mistake बहुत बच्चों से होती है, तो यह बड़ी important बात होती है, 0 लेंगे तो सब 0, minus b square, और यह एक minus हो, तो plus का हो जाएगा, यह गया और यह गया, बचे यह 4, इसकी इसमें, a square, c square, इसकी इसमें 0, no need to write, अब है minus का a square, ठीक है, अब क्या जाएगा, यह गया और यह गया, बचे यह 4, इसकी इसमें 0, इसकी इसमें minus का b square, c square, ठीक है, मैं यहाँ लिख रहा हूँ बागे का result, 2abc, ठीक है बच्चों, इ A2 B2 C2 यह माइनस माइनस प्लस हो जाएंगे और यह भी A2 B2 C2 एक बार एक बार कितनी बार हो गए दो बार तो थाना कोशन बहन कर यह देखो देखो एक A B C इससे कट गए 2 टूजा 4 एक A B C बच गए इससे यह रिजल्ट ठीक चलो और देखते हैं हन जी एक और बहन कर क्वेशन तो यह बोल रहा है कि यह डिविजिबल है A plus B plus C के मतलब इससा जो रिजल्ट है वो A plus B plus C से डिविजिबल है तो क्वेशन बचाओ बताओ ठीक है मतलब जो डिवैड करके बचेगा वो बताओ कि क्या डिवैड करने के बाद क्या रिजल्ट आया तो चड़ा देखते हैं तो भाई पहले तो इसको आप देखो और सॉल्व करने की सोचो तो देखो दूर से ही देखने पर मुझे मिल रहा है कि इन सब को इसमें एड करेंगे तो सब सेम बन रहे हैं है ना यानि यह लगा द बन गया तो इसे आप कॉमन ले लो तो बाहर यह कॉमन आलिया अगया अब स्वी स्कोर मानज ब्च स्कोर CA minus B square आपने 1,1 को देखा और आपके मन में ख्याल आया कि 0 बनाओ तो R2 get R2 minus R1 R3 get R3 minus R1 ठीक है यह bracket में अजीब सा लिखा हुआ है बार-बार नहीं लिख रहा समझ जाना आप 1, यह CA minus B square और AB minus C square आप ज़रा देखो 1 मैं से 1 गया, 0 यहां देखो, यह क्या था? AB, AB मैं से C मतलब इस पूरे मैं से यह minus हो रहा है बट मैं pairing बना के लिख रहा हूँ AB मैं से CA गया, तो आया AB minus CA तो मैंने A common लेके लिख दिया ऐसे B minus C, ठीक है और minus C मैं से यह गया तो यह plus हो गया तो यह आगया B square minus C square लिखा मैंने तरीके से pair बना के आप समझ जाना इसमें से यह minus हुआ तो यह minus हो गया और यह plus हो गया तो मैंने ऐसे ऐसे लिखा BC minus AB, B common लेके C minus A और यहां क्या बचा ही यह? बोलो, C square minus A square ठीक है जी यहां 1 मैं से बन गया, 0 और इसमें से यह पूरा मानस हुआ तो BC minus CA, C common लेके मैंने B minus A बोला ऐसे और प्लस B square minus A square और देखें, यहां CA minus AB हुआ तो CA minus AB होगा तो यह बचा A common लेके B minus C और यहां हुआ यह plus का C square minus B square ठीक है, बड़े ध्यान से देखें हां जी, अब देखो, अब फस रहे दुबारा हम देखो, पूरे में कुछ भी common नहीं है B minus C, B minus C है पर यहां नहीं है कोई दिक्कत नहीं अरे इसमें तो common है इस particular में तो common है बाहर नहीं आएगा वो, यहीं रह जाएगा इसके पास ऐसी देखो, इसमें भी common दिख रहा है C minus A, बाहर नहीं आ सकता इसी के पास बैठेगा वो इसमें देखो, B minus A common है इसमें देखो, B minus C common है ठीक है, तो मैं इसको फटाक से लिख देता हूँ आपके लिए, बाहर एक bracket था ठीक है नहीं, वो खदरनाक सा मैं लिखा नहीं है, कभी आप confuse हो जाओ यह C minus B square है और यह A B minus C square है ओल राइट, देखो, B minus C मैंने common लिया A, B minus C common, यहीं रहेगा बाहर नहीं आ सकता वो, क्योंकि बाहर जब आता है कब सारे में common हो, तो यहां बचा A, और यह क्या है, B plus C बचा, क्योंकि A square minus B square का formula, एक बार minus और एक बार plus minus वाला common ले लिया, plus वाला बच लिया तो indirectly कुछ ऐसा बचा, ठीक है इसमें देखो, C minus A दिख रहा है तो C minus A यहीं रहेगा अंदर A plus B plus C बचा इसमें देखो, B minus A दिख रहा है तो B minus A common यहीं रहेगा बाहर नहीं आएगा ठीक है, उसमें B minus C दिख रहा है और राइट, अंदर A plus B plus C ठीक है, अब देखो, अब कुछ बात बनती नजर आ रही है, अब common है A plus B plus C सम्में, यहाँ भी देखो A plus B plus C सम्में common है तो बाहर वो भेहनकर bracket लिखा हुआ है और एक bracket और आगया A plus B plus C है, यह भेहनकर याद रखना कभी भूल जाओ उसे यहाँ 0, यहाँ बचा B minus C यहाँ C minus A, 0 B minus A, B minus C चलो जी, और सोचो अब कुछ हो सकता है, अब तो कुछ नहीं हो सकता है एक्सपेंड कर दो, तो एक्सपेंडिंग along R1 यहो, सॉरी, C1, क्योंकि ज्यादा 0 इसके अंदर है, तो यह गया और यह गया बचाए इसकी इसमें और इसकी इसमें, ठीक है तो बाहर भेहनकर bracket था A plus B plus C, इसको solve करने से मुझे मालूम है, क्या आने वाला है लिख दू direct, बोलो, पक्का लिख दू हां, जी guys, तो बचाए इसको expand करो, इसको expand करो, ठीक है यह आया, क्या बचेगा फिर, बोलो इसकी इसमें होगी तो मैं direct लिख देता हूं, ठीक है A B plus B C plus A C minus A A square minus B square minus C square ठीक, अब देखना क्या होने वाला है यह जो बयांकर bracket था, यह भी A B plus B C plus A C minus A square minus B square minus C square था, हां और यहां power 2 लगाओ भई, क्योंकि आपने दो जगा से common लिया है, यहां से भी और यहां से भी, तो power 2 है और यह bracket भी देखो, यह ही है AB plus BC plus A C minus A square minus B square minus C square और यह तो आपके पास neighbor आई चुका, A plus B plus C का होल स्कुर देखो, minus S में से common लो minus S में से common लो तो minus minus तो plus हो गया और यह हो गया, A square plus B square plus C square minus AB minus BC minus C, मानस common लेंगे तो उल्टे हो जाएंगे ना, यहां से भी minus यहांसे भी minus common लिया तो वो plus हो लिया इसकी power 2 लिख दो और यह क्या चीज़ है a plus b plus c का whole square इसे ऐसे लिखो दो बार ऐसे करके अब देखो इसे खोलने से यह result आया है ना और question में बोला हुआ था कि यह पूरा result इससे divisible है तो यानि यह तो इसने बता दिया एक factor बचा क्या यह तो यह हमारा question है हमारा जो answer है वो क्या है यह a square plus b square minus a b minus b c minus c a का square और a k plus b plus c पूरा इसले नहीं क्योंकि एक उसने बता दिया था divisible है तो एक ले लिए हमने ठीक है तो this is your result अगर competition में जाओगे तो यह आगे भी solve होता है a q plus b q plus c q का formula लगता है ठीक है उसकी फीस अलागे है चलो बाबाई टाटा एक और question देखते हैं